नमस्कार, shreshth bharat में आपका स्वागत है। मैं हूँ मुक्ता सिंह। chandrayaan 3 की लैंडिंग को बस कुछ देर बाकी है। चाँद के साउथ पोल पर लैंडिंग का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। 23 अगस्त की शाम यानी कि कल शाम छह बजकर चार मिनट पर chandrayaan 3 की सफल लैंडिंग का अनुमान लगाया जा रहा है। यानी कि कल एक बार फिर दुनिया नए भारत की ताकत और तस्वीर देखने जा रही है। chandrayaan 3 इस वक्त चाँद की सतह के बेहद करीब है। बस एक दिन बाद chandrayaan 3 की सफल लैंडिंग होने वाली है, लेकिन उससे पहले चाँद से हजारों लाखों किलोमीटर दूर भारत में वैज्ञानिकों की साँसें फूलने लगी है, क्योंकि आखिर के घंटे में ही इस पूरे अभियान का दारोमदार टिका है। आपको बता दें, चाँद की सतह पर vikram lander के उतरने का उल्टा काउंटडाउन शुरू हो चुका है। जैसे जैसे चाँद की ओर भारत के कदम बढ़ेंगे, हलचल और तेज होती जाएगी। दुनिया के तमाम देशों में vikram lander का लाइव प्रसारण होगा। देश ही नहीं, पूरी दुनिया की नजर उस वक्त chandrayaan 3 की लैंडिंग पर होगी। और इसी मामले पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान जुड़े हैं। आचार्य डॉक्टर शैलेश तिवारी हैं जो ज्योतिष आचार्य हैं, और गौहर रजा जी जुड़ रहे हैं जो साइंटिस्ट हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। सर, chandrayaan 3 अंतरिक्ष में इतिहास रचने से अब बस कुछ ही दूर है। क्या लग रहा है, लहराएगा परचम इस बार भारत का चाँद पर?
भारत इतिहास रचने जा रहा है, इसरो भारत का इतिहास रचने जा रहा है और इसरो के साइंटिस्ट एक के बाद एक, नस्ल दर नस्ल, एक एक सीढ़ी करके आगे बढ़ते रहे हैं और हर बार उन्होंने हमारा सर ऊँचा किया है। जब पहला रॉकेट गया तब भी सर ऊँचा हुआ था, जब पहला सैटेलाइट गया तब भी सर ऊँचा रहा हुआ था और लगातार हम एक एक करके कदम आगे बढ़ाते रहे हैं। हमारे कदम धीमे थे और मुल्कों के मुकाबले में, लेकिन बहुत मजबूत थे और हमने ये लगातार साबित किया है कि हम कहीं कम पैसों में टाइम लगाकर धीरे-धीरे आगे बढ़ते रहेंगे, पर हमारी, हमारा हर कदम एक नया कदम होगा। और आज जो इतिहास रचने जा रहा है वो सबसे बड़ी बात यह है कि चाँद के साउथ पोल के ऊपर हम पहले देश होंगे जो अपने मिशन को सक्सेसफुली वहाँ उतारेंगे।
जी बिल्कुल सही कहा आपने सर कि हम लोग पहले देश होंगे जो साउथ पोल पर लैंड करेंगे। देश ही नहीं, पूरे दुनिया की नजरें इस पर हैं और सभी को ये उम्मीद है कि अब भारत चाँद की तरह चमकेगा।
आप सही कह रही हैं, भारत हमेशा से चाँद की तरह चमकता रहा है। कोई ऐसा नहीं है कि आज चमकेगा या कल चमकेगा, आ, भारत हमेशा चमकता रहा है। मेरा मानना यह है कि भारत के साइंटिस्ट ने ये बात बार-बार साबित की है कि जब-जब उन्हें मिशन मोड में काम करने के लिए कहा गया है तो उन्होंने साइंस की ऊंचाइयों को छुआ है, टेक्नोलॉजी की ऊंचाइयों को छुआ है। मेरा मानना यह है कि देश की पूरी जनता को, हमारे जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं उनको, हमारे पॉलिटिकल फोर्सेस को ये कोशिश करना चाहिए कि साइंटिस्टों के साथ इस तरह का बर्ताव हो हमारे देश के अंदर कि उनको इन ऊंचाइयों को छूने की खुली छूट दी जाए और पूरा सपोर्ट किया जाए। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बजट्स बढ़ाए जाएं, इंस्टीट्यूशंस नए क्रिएट किए जाएं और तब हम दुनिया के साथ खड़े होने की ताकत रखते, अ, हुए दिखाई देंगे और हर फील्ड में दिखाई देंगे, सिर्फ स्पेस साइंसेज में नहीं, हर फील्ड में दिखाई देंगे। आ, ये इसरो की हिस्ट्री हमें ये बताती है बार-बार कि जब मिशन मोड में एक के बाद एक कंटिन्यूटी के साथ साइंसदानों को या, अ, वैज्ञानिकों को काम करने दिया गया है और उनके सामने बड़े-बड़े मुश्किल लक्ष्य रखे गए हैं, तो उन्होंने सारी परेशानियों के बावजूद उन लक्ष्यों तक पहुंचने की पूरी भरपूर कोशिश की है और हम पहुंचे हैं, चाहे वो एटॉमिक एनर्जी हो और चाहे वो स्पेस साइंसेस हो। ये लक्ष्य बहुत मुश्किल लक्ष्य इसलिए था कि एक चीज हम पे हमने पूरी तरह से उबूर हासिल कर लिया था, मास्टरी हासिल कर ली थी कि हम लॉन्च कर रहे थे, यानी हमारे लॉन्च व्हीकल धीरे-धीरे परफेक्शन की तरफ जा रहे थे। वो चाहे हम सैटेलाइट लॉन्च कर रहे हों, अलग-अलग ऑर्बिट्स में डाल रहे हों सैटेलाइट्स को, या हम चांद तक पहुंचने की कोशिश करें, तो हमारा जो सबसे ज्यादा भरोसे वाला कदम था वो लॉन्च का था, जो सबसे मुश्किल कदम होता है।
सर, आपने जैसा बिल्कुल कहा कि साइंटिस्ट इतना महत्वपूर्ण काम करते हैं, देश का नाम रोशन करते हैं, तो हौसला अफजाई ज़रूरी है। और अगर हम देखें तो पिछली बार जिस तरह से प्रधानमंत्री जी ने चंद्रयान टू फेल होने के बाद जिस तरह से हौसला अफजाई की थी, शायद यही कारण था कि भारत बहुत जल्दी तैयार हो गया चंद्र chandrayaan 3 लॉन्च करने के लिए।
मैं जो कह रहा था वो बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो हमें समझनी चाहिए कि इसरो के साइंटिस्ट ने देश का सम्मान बढ़ाया है, मान बढ़ाया है, और उसकी वजह यह है कि उन्होंने कभी अंधविश्वासों के ऊपर यकीन नहीं किया। उन्होंने साइंस का रास्ता अपनाया और देश की नई पीढ़ियों ने लगातार आगे बढ़ करके इसरो के साथ काम किया और परफेक्शन हासिल किया। हमारे देश में तरह-तरह के लोग हैं जो लगातार अंधविश्वास फैलाते रहे हैं और उन्होंने अगली पीढ़ियों को उस तरफ धकेला है जिसमें अंधविश्वास बढ़ते चले गए हैं। प्रधानमंत्री हो या कोई और पॉलिटिकल लीडर हो, मेरा मानना यह है कि उनका काम असल में यह है कि वो साइंटिस्ट को सपोर्ट करें, उनकी हौसला अफजाई करें। मैं ये चाहता हूं और बार-बार कह भी रहा था इस बात को कि जब मिशन की तैयारी हो रही है, मिशन लॉन्च किया जा रहा है, मिशन, आ, पूरा होने जा रहा है, अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ रहा है, तो बाकी सारे देश को इंक्लूडिंग पॉलिटिशियंस जरा दूर से रहना चाहिए, दूर रहना चाहिए उससे। उसका क्रेडिट तो जाहिर है कि पॉलिटिशियंस को मिल ही जाता है, लेकिन सबसे बड़ा क्रेडिट मिलना चाहिए साइंटिस्ट को, वैज्ञानिकों को इस देश के। और हमें उनका सम्मान करना चाहिए कि उन्होंने हमारे देश को एक नए लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ाया है।
बिल्कुल सर, उनके दिन रात का अथक परिश्रम है कि हम लोग यहाँ तक पहुँचे हैं। सर, लगातार 15 मिनट्स ऑफ टेरर की बात की जा रही है, क्या है ये 15 मिनट्स ऑफ टेरर?
मैं जैसे कह रहा था कि लॉन्च के वक्त पर लगभग आधे घंटे का टेरर होता है, क्योंकि सिंगल पॉइंट फेलियर जो हैं वो सबसे ज्यादा होते हैं। और अगर ये जो ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा था वहां से इंट्रोड्यूस किया गया है, अब जो जाएगा ये लैंड करेगा, ये वक्त भी सबसे ज्यादा मुश्किल वक्त होता है। इसमें जो लैंडर है उसको बहुत सारी चीजों को का ध्यान रखा जाता है जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और कंप्यूटर प्रोग्राम के थ्रू उसको कंट्रोल कर रहे होते हैं। ये कंट्रोल धरती से नहीं किया जा सकता पूरी तरह से। धरती से इसलिए नहीं किया जा सकता कि वहां से यहां तक सिग्नल आने में और यहां से वहां तक सिग्नल जाने में लगभग चार सेकंड का वक्त लगता है। जो रेडियो सिग्नल आते हैं, चार सेकंड में कुछ भी हो सकता है, क्योंकि हम स्पीड्स की बात कर रहे हैं जो माइंड बॉगलिंग स्पीड्स है, जो बहुत तेज स्पीड, और उसे घटा करके हमको लगभग दो मीटर पर।
तो हमारे साथ इस वक्त जुड़ रहे हैं ज्योतिषाचार्य आचार्य डॉक्टर शैलेश तिवारी जी। शैलेश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका shreshth bharat में। क्या लगता है इस बार होगा चांद मुट्ठी में?
हरे कृष्णा। मैं माँ त्रिपुर सुंदरी राज राजेश्वरी से प्रार्थना करता हूं कि भारत विश्व का गौरव राष्ट्र है और विश्व का गौरव बने। chandrayaan 3 निश्चित तौर पर सफल होगा। इसका साइंटिफिक कारण तो साइंटिस्ट लोग जानते ही हैं। मैं ज्योतिषीय कारण के आधार पर बता सकता हूं कि chandrayaan 3 जो 14 जुलाई 2023 को जो प्रक्षेपण किया गया है और हमारा जो एक्सपेक्टेड डेट कल का दिया गया है 23 अगस्त 2023। अगर हम 23 अगस्त 2023 को अगर हम कैलकुलेशंस करते हैं तो इसका योग जो आता है वह 2 आता है, जिसका स्वामी चंद्रमा है।
और चंद्रमा को कहा जाता है चंद्रमा मनुष्य जात, वेद में कहा गया है चंद्रमा को मन के देवता माने गए हैं, चंद्र को हम चंद्र देव भवा कहे हैं। और प्रत्यक्ष देवता के रूप में पृथ्वी पर हम दो देवता को मानते हैं, सूर्य देव को और चंद्र देव को। ज्योतिष की गणना इसी दोनों पर आधारित होता है। जो कल का जो योग और संजोग बन रहा है, अगर हम कल का विशेष रूप से पंचांग देखें तो चंद्रमा कल तुला राशि में है और सूर्य जो है वह सिंह राशि में है। सिंह राशि के स्वामी स्वयं सूर्य होते हैं और तुला राशि के स्वामी शुक्र होते हैं। अगर हम देखते हैं कि कल सप्तमी तिथि है और स्वाति नक्षत्र है और ब्रह्म योग है, ब्रह्म योग में कोई भी चीज अगर हम कल्पना करते हैं वह सिद्धि को प्राप्त होता है। मुझे पूरा विश्वास है कि chandrayaan 3 जो है वह निश्चित तौर पर सफलता को प्राप्त करेगा। अगर हम अंक ज्योतिषीय गणना के आधार पर कहें तो इसका यह अंक दो आता है और तेईस, 23 अगस्त में दो अंक जो है वह मूल अंक टोटल पांच आता है, जिसमें दो अंक का सम्मिश्रण है और ओवरऑल पूरा अंक का अगर हम गणना करते हैं तो दो अंक आता है जिसके स्वामी चंद्रमा है और चंद्रमा पर हम विजय निश्चित तौर पर प्राप्त करेंगे, क्योंकि एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशन के आधार पर सिद्धि योग आ रहा है और ब्रह्म योग आ रहा है। सिद्धि योग वह योग होता है अगर इस समय में जो छह बजे छह बजकर चार मिनट से लेकर के छह बजकर तीस मिनट के बीच का जो समय है वह विशेष सिद्धि मुहूर्त है। इस सिद्धि मुहूर्त में कोई भी कार्य अगर ऐसा मानना है, जब हम प्रक्षेपण किए थे 14 जुलाई 2023, उसका अगर हम योग निकालते हैं तो उसका योग जो बनता है वह एक योग बनता है। अगर आप देखें 14 का एकल अंक 5 आया जिसके स्वामी जो है वह बुध हैं, 7 का अंक जो है वह निगेटिव चंद्रमा है और टोटल 2023 का अंक जोड़ते हैं तो सात सात चौदह और पांच उन्नीस जिसका स्वामी एक है, एक यानी सूर्य है और सूर्य कल सिंह राशि में स्वयं के राशि में है। इसका मतलब है सूर्य जो है वह सिद्धि को प्राप्त कराएंगे और निश्चित तौर पर भारत जो है वह विश्व गुरु के रूप में उभरेगा। विश्व गुरु अंतरिक्ष के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में यह जो हमारी परिकल्पना रही है कि चंद्रमा के ऊपर दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग करने का, तो निश्चित तौर पर मेरे कैलकुलेशन से यह सिद्ध होता है कि संभावना नहीं, पूरी तरह से विश्वास के साथ कह सकता हूं कि कल chandrayaan 3 जो है वह निश्चित तौर पर सफल को, सफलता को प्राप्त करता है।
और जो हमने देखा है 14 जुलाई 2023 जो दोपहर का मुहूर्त है वह भी सिद्धि योग है, यानी जब प्रक्षेपण किया गया है वह सिद्धि मुहूर्त में किया गया है। वह जब भी उतरेगा, अगर कल उतरे तो अच्छी बात है, अगर वह 27 को 28 को भी उतरता है तो सिद्धि।
आपके, आपके हिसाब से आचार्य जी सिद्धि योग बन रहे हैं और आपको लग रहा है कि भारत विश्व गुरु की तरह चमकेगा, तो ऐसा बताया जा रहा है कि वहाँ का मौसम कुछ गड़बड़ लग रहा है, तो आपको पूरी उम्मीद है कि कल लैंड कर जाएगा या ये डेट खिसक कर 27 तक जा सकती है?
देखिए, जो प्रक्षेपण का समय है, जब यहाँ से प्रक्षेपित किया गया है वह सिद्धि योग में है, वह पूर्णता को, पूर्ण सिद्धि को प्राप्त करेगा, यानी कि सफलता को प्राप्त करेगा।
मेरा सवाल यह है कि आपको क्या उम्मीद है, कल लैंड कर जाएगा या फिर 27 तक आगे बढ़ सकता?
मुझे पूरा विश्वास है कि chandrayaan 3 जो है वह सुरक्षित रूप से लैंड करेगा। chandrayaan 3 जो है वह सफलता को प्राप्त करेगा, यह निश्चय है। समय अवधि आगे पीछे हो सकता है, लेकिन सफलता निश्चित है, क्योंकि सिद्धि योग में प्रक्षेपण किया गया है। जो chandrayaan 3 जो प्रक्षेपित किया गया है वह सिद्धि योग में हुआ है, यानी सिद्धि, सिद्धि को प्राप्त करेगा।
चलिए, तो पंडित जी एक बात तो तय है कि स्थान परिवर्तन, समय परिवर्तन हो सकता है, लेकिन सिद्धि योग में है तो सिद्धि प्राप्त करेगा, ये बात आपके हिसाब से तय है।
जी,
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए।
हरे कृष्णा।
तो इस बार हम सभी भारतवासियों को उम्मीद नहीं बल्कि पूरा विश्वास है कि इस बार भारत की मुट्ठी में होगा चांद। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए।
shreshth bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें shreshth bharat.